मुरैना की तस्वीर आपने देख ली लेकिन दिल्ली में किसान कानून के खिलाफ अभी भी डटे हुए हैं क्रिशी कानूनों के खिलाफ दिल्ली के बॉर्डर पर प्रदर्शन कर रहे किसानों के आंदोलन का आज पांचवा दिन है आज किसान नेताओं ने पांच बॉर्डर से दिली को घेरने का एलान किया है किसानों ने कहा है कि वो सिंगू बॉर्डर, टिक्री बॉर्डर, गाजीपूर बॉर्डर, बदरपूर और गुरुग्राम बॉर्डर से दिली को घेरेंगे इस वक्त भी दिल्ली के तीन एहम एंट्री पॉइंट्स यानि की सिंगू, टिक्रिय और गाजीपूर बॉर्डर पर हजारों की संख्या में किसान जमा है सरकार भी किसानों का अंदोलन खत्म कराने की पूरी कोशिश कर रही है देर राध जेपी नड़ा की घर पर अमिच्छा, राजिनाद सिंग और कृशी मंतरी नरेंदर सिंग तोमर की बैठक हो सिंगू बॉर्डर पर हमारे रुपॉर्टर कुमार सोनू ने किसान नेता सुर्जीद सिंग से बात की और ये जाना कि उनका अगला प्लान ओफ आक्षन क्या होगा स्गु वार्टर पर किसानों के अंडुलन का आज पांचमा दिन है हमार साथ किसान्यता है भारते किसान यूनियन से सुरजीत सिंग जी कया रणनेती तेहकी है हैं हलाकि कल प्रस कंफेंस करके आपने सारी बाते रखी थी हम लोगों के सामने लेकिन अब आगे की क्या रणनीती है और क्या फैसला लिया है आप लोगों ने बैठक भी हुई थी आपके संगट हमारी अगली रणनीती जे है भी हम जो पांच बड़े बार्ग है दिली के सवी दिशाओं में उस पांच बार्गों को रोकर दिली की के रावंदी करके रखन का मंतरी राजनात सिंग्गर्ए अमिश्शा और किश्षी मंतरी नरिनि सिंग्टोमर कह रहे हैं कि अपिल करें किसानों से कि नेशनल हाइवे को खाली करें और बात चीत करें उस पर आप लोगों का ख्यारो है हमारा जे ख्याल है मानना है वी जो उनकी परपोजल है कल ग्रै मतराले का जो सेक्टरी है जाद भला लगता है इसके बाद अजेब भला हाँ अजेब भला के राही लेटरा आया था सदा पतरा मतरन पतरा आया था उसमें शड़क खाले करके नाल जो है बराड़ी नरंकरी पार्क भी बोलते हैं बराड़ी बराड़ी पार्क में सभी किसान सभी किसाना की फाउज और किसानों के टैंक किसानों के ट्रेक्टर असी ट्रेक्टर नों टैंक कहने है किसान फाउज की वो सर्वी ओस पार्क में जा कर पhela जबां करें सानु रिपोर्ट देंगे बिलुकल क्लिर फिर बात करेंगे इस कर के असी और जो शर्त लगाई से उस बात को से ठकरा दिया उनको जड़ा मंतर नपतरसीं ऑसे उसको ठकरा दिया तो ज़ो भी बातचीत का दूर होगा वह सिंगू बादर पर बिल जो भी बातचीत हुएगा, पहले साथे दो बातचीत होगी, एक अक्तुबर मिहिने में हुए दूसरा नमंब्र मिह निमैं, तेरा नमंबर को, 12 से एक दिन पहले, दोनों बात जे ओ, बग्यानवावन में हुए है, तीसरा बात भी गालवात भी बग्यान भावन है, जो डिल् कंडिशन के तब तक आप नैशनल हाईवे पर इसी तरीके से दिल्ली को जाम रखेंगे बिल्कुल जब तक सरकार बदाउट गनेशन गल्वात नहीं करेगी ए नैशनल हाईवे पर ही असी जम्मे रहांगे टिके रहांगे जाम करके रखांगे ते अगली गल जे है बी तो आपने सिंगू बॉर्डर से मेरे सयोगी कुमार सुनू की रिपोर्ट देखी दिल्ली के टीकरी बॉर्डर की बात करें तो वहां भी किसान जमा है और उन्होंने हाइवे को बंद कर रखा है देखिए दीक्षा की रिपोर्ट पर दिल्ली पुलिस के साथ यहां पर जो बीएसफ के जवान है वो यहां पर मौजूद है उसके साथ यहां पर आप क्रेंस वगएरा भी देख सकते हैं और जो यहां पर वोटर कैनन है उसे भी तयार किया गया है और साथ ही जो आनॉंसमेंट की गाडियां है वो भी यहां पर खड़ी है कि अगर किसी भी तरह से जो दिल्ली पुलिस के जो आला अदिकारी है अगर वो किसानों से संपर्क साथ ना चाहें तो वो अनॉंसमेंट के जरी भी उनसे संपर्क साथ सकते हैं और मां कोई बड़कर वड़के हुए किसान में है हम चांती से अपनात मांग रहे हैं अगर सरकार देना जाये तो दे सकती है लेकिन आप जब तक सरकार नहीं मानने की अधर दास भी करके आए इसी भी सबी हमारी कमनों जो हमारी शेया पूरी करें बगवार सब का बढ़ा करें लगातार जो किसानों के जो नेता हैं वो यह इस बात का आखवान कर रहे हैं कि दिल्ली के जितने भी बॉर्डस पर किसान टिके हुए हैं और रुके हुए हांदो करने प्रदर्शन कर रहे हैं वो धीरे धीरे दिल्ली के अंदर पहुंचे एक जूट हो और लगातार इस अपने प्रदर्शन को यह जारी रखना चारे हैं लेकिन इस बिगटते मोहोल के बीश में दिल्ली पुलिस भी पूरी तरह से तयार है जो सुरक्षबल के जवान है वो पूरी तरह से तयार है और धीर धीरे खास और पर इस बॉर्डर पर जो पुलिस बल है उसकी संख्या जो है बढ़ाई जा रही है अगर आगर आप दूर तक नजर डाले दरसली रोह तक रोड है और इसे शुरुआत से ही ब्लॉक कर दिया गया है हाला कि जो पैदल आव बिगड़े हैं तो यहां पर आसु गैस के गोले भी छोड़े गए है तैसे में पूलिस यहां पर पूरी तरह से तयार है और किसान पर अड़े हुए है सिंगू बॉर्डर और ठिक्री बॉर्डर के अलावा इस वक्त गाजीपूर बॉर्डर पर भी पूरी तरह से किसान जुटे हुए हैं यहां पर भी जाम है गाजीपूर बॉर्डर पर सुभा तिसानों ने बैरिकेट्स तोड़ दिये और इस वक्त सड़क पर बैठ कर ये तिसान यहां नारे बाजी कर दिये हम सब एक है, हम सब एक है, हम सब एक है, हिसान यहां, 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 हिस फिलाल हम रुखेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे सरकार और किसानों के बीच पेंच कहां फसा हुआ है